स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आप सभी वीडियो की टैगलाइन देख करके, जो पीछे बैकग्राउंड है उसको देख करके जान गए होंगे कि आज की जो क्लास है शुरू होगी आपके पाठ्यक्रम से, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी भी समझ रहे हैं कि पाठ्यक्रम नहीं आया है, आयुर्वेद फार्मेसिस्ट का कोई syllabus अनाउंस नहीं है, तो अभी पढ़ के क्या होगा। तो उनकी जानकारी के लिए इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपका जो आयुर्वेद फार्मेसिस्ट की जो भर्ती आई हुई है 1002 पदों पे, तो उनकी जो पढ़ाई है किस हिसाब से हम करा रहे हैं, हमारे ऐप पे क्लासेस कैसे चल रही हैं, और जो पढ़ रहे हैं उनका लाभ कितना है और जो नहीं पढ़ रहे हैं उनका नुकसान कितना है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए डायरेक्टली हम देखते हैं कि इसमें जो आयुर्वेद फार्मेसिस्ट की जो भर्ती आई हुई है, आयुर्वेद फार्मेसिस्ट की भर्ती पाठ्यक्रम से संबंधित जानकारी, तो आप सभी को एक क्लास हमने पहले ही थोड़ी सी जानकारी पहले दिया हुआ था कि जो आयुर्वेद फार्मेसिस्ट हैं उनका जो पाठ्यक्रम है बोर्ड का ही पाठ्यक्रम है। और आपने देखा होगा, अगर आपने कभी यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती परीक्षा से संबंधित कोई भी अगर भर्ती परीक्षा दिया होगा या उसकी तैयारी की की होगी, तो आपको पता होगा कि जो भी भर्ती परीक्षा होती है उसमें यूपी ट्रिपल एस सी क्या करता है, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग क्या करता है, वह आपका जो रेगुलर पाठ्यक्रम है, जो रेगुलर syllabus है, उससे ही प्रश्नों को देता है। और अभी तक देरी है, आपके रेगुलर syllabus नहीं आने का मतलब यह है कि आपका जो syllabus है, पाठ्यक्रम जो है, निर्धारण तब होगा जब एग्ज़ाम जो है आपके 2 से 3 महीने होंगे या 1-2 महीने का गैप होगा, तब आपका जो रेगुलर पाठ्यक्रम है दिया जाएगा। तो आपको हम बता दें कि जो भी पढ़ाई आपको करनी है वह आपके बोर्ड के syllabus के आधार पे करनी है। मतलब कि board of, board of Ayurveda Unani Tibbi, board of Ayurveda Unani Tibbi system of medicine, system of medicine, ये आपका बोर्ड है यूपी। तो यूपी का जो बोर्ड है, board of Ayurveda Unani Tibbi system of medicine, इसका निर्धारित syllabus है जो आपको डी फार्मा प्रथम वर्ष और अंतिम वर्ष में पढ़ाया जाता है। और प्रथम वर्ष अंतिम वर्ष में जो syllabus आप पढ़ते हो आपके अपने बोर्ड के हिसाब से, जो board of Ayurveda Unani Tibbi system of medicine है, उसके बोर्ड के जो syllabus है उसके हिसाब से ही आपकी परीक्षाओं में जो प्रश्न हैं वह बनेंगे। अब पूरा डिटेल में हम बात करते हैं कि जो भी परीक्षाएँ होंगी उसमें किस तरह का सिस्टम होने वाला है। तो आपको बता दें कि सबसे पहले तो आपके जो 70% जो क्वेश्चन है, जो भी आयुर्वेद फार्मेसिस्ट की भर्ती के जो क्वेश्चन बनेंगे, आयुर्वेद फार्मेसिस्ट जो भी आयुर्वेद फार्मासिस्ट की भर्ती के क्वेश्चन बनेंगे उसमें से सत्तर प्रतिशत जो है आयुर्वेद का syllabus होगा, आयुर्वेद। और आयुर्वेद के syllabus को कह रहे हैं तो आप ये समझ लीजिएगा कि जो रेगुलर syllabus है आपका उसकी बात हो रही है। रेगुलर syllabus का मतलब क्या है, जिससे आपने आयुर्वेद फार्मासिस्ट जब कोर्स किया होगा तो फर्स्ट ईयर में और जो फाइनल ईयर है, मतलब कि सेकेंड ईयर भी कह सकते हैं, फाइनल ईयर, इसमें जो पाठ्यक्रम आपने पढ़ा होगा। तो आपको बता दें कि फर्स्ट ईयर में आपके तीन सब्जेक्ट हैं, तीन सब्जेक्ट फर्स्ट ईयर में हैं और तीन सब्जेक्ट जो हैं वो फाइनल ईयर में हैं। आपको पहले भी एक वीडियो के माध्यम से हमने बताया था कि छः सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं और आपको बता दें कि ये छः सब्जेक्ट इतने छोटे नहीं हैं कि जब आपको यूपी ट्रिपल एस सी आपका पाठ्यक्रम ला करके देगा तो आप दो महीने के अंदर तैयारी कर लोगे और एग्ज़ाम हो जाएगा। ऐसा नहीं, जैसे ही पाठ्यक्रम आएगा उसके बाद आपके पास बस दो महीने या तीन महीने का समय ही अवशेष बचेगा जिसमें आपकी तैयारी जीरो हो जाएगी। और जीरो बटा सन्नाटा न हो, इसके लिए आपको क्या करना है, तैयारी करनी है लग के। अब देखिए एक थोड़ा सा ट्रेलर के टाइप देख लीजिए कि नहीं आपके पाठ्यक्रम है क्या, कितना आसान है। तो हम आपको बता दें कि आपका जो पहला सब्जेक्ट होता है वो आयुर्वेद परिचय और स्वास्थ्य वृत्त होता है, जिसको आपको अलग-अलग पढ़ना होता है। ऐसा नहीं कि आप एक ही में पढ़ लेंगे। आयुर्वेद परिचय, आयुर्वेद परिचय आपको अलग पढ़ना है और स्वास्थ्य वृत्त अलग पढ़ना है। अब सोचिए, अभी छह सब्जेक्ट हम बता रहे थे, फर्स्ट ईयर का बताया जा रहा है कि आयुर्वेद परिचय और स्वास्थ्य वृत्त। उसी तरह आपको शरीर रचना और क्रिया विज्ञान पढ़ना है, शरीर रचना और क्रिया विज्ञान, ये एक सब्जेक्ट हो गया, शरीर रचना और क्रिया विज्ञान। फिर आपका तीसरा सब्जेक्ट हो जाएगा द्रव्यगुण विज्ञान एवं द्रव्य परिचय, द्रव्यगुण विज्ञान एवं द्रव्य परिचय, द्रव्यगुण विज्ञान विज्ञान एवं द्रव्य परिचय एवं द्रव्य परिचय। ये जो सब्जेक्ट है, आप ये मत समझिएगा कोई भी सब्जेक्ट इजी है। आपको बता दें कि हमारे ऐप पे जो क्लासेस चल रही हैं उसमें इस सब्जेक्ट को ख़त्म किया गया है, ये ख़त्म होने वाला है। लेकिन आपको बता दें इसका विषय इतना विस्तृत है कि अगर हम इस पे लगभग 20 लेक्चर देंगे तब जा कर के पूरी तरह से ख़त्म होगा। फिर बात आएगी आपके शरीर रचना की, इसमें भी कम से कम 20 से अधिक जो है आपके syllabus में टॉपिक जो है मेंशन है, वो भी डिटेल टॉपिक है। क्वेश्चन अगर बनने के लिए बोले तो इससे भी बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं। क्रिया विज्ञान के भी बहुत सारे पार्ट हैं इसमें। द्रव्यगुण विज्ञान एवं द्रव्य परिचय से देखें तो जितने भी पौधे हैं, औषधीय पौधे हैं, उनका परिचय, उनके गुण धर्मों का परिचय, फिर गुणोक्त जो पारिभाषिक द्रव्य हैं उनका परिचय, पारिभाषिक कुछ शब्दावली हैं उनका, उनके बारे में जानकारी, और द्रव्य गुण की जो पदार्थ हैं, सप्त पदार्थ जो हैं उनकी जानकारी, बहुत सारी जो चीज़ें हैं इसमें आपको पढ़नी है। इसके अतिरिक्त अगर आप चौथे सब्जेक्ट की बात करेंगे तो चौथा सब्जेक्ट जो है वो है आपका रसशास्त्र एवं भैषज्य कल्पना। क्या है? रसशास्त्र एवं भैषज्य कल्पना। अब रसशास्त्र और भैषज्य कल्पना का भी विषय बहुत डिफिकल्ट है। इसमें देखिए विषय तो है डिफिकल्ट, लेकिन इसमें कम पढ़ना है, रसशास्त्र में ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़नी है। भैषज्य कल्पना औषधि निर्माण पर आधारित है, तो पूरी चीज़ें इसमें भी आपको पढ़नी पड़ेंगी। फिर उसके बाद से आपका है रोग परिचय एवं चिकित्सा, रोग परिचय एवं चिकित्सा, और फिर है आपका रुग्ण परिचर्या एवं व्यवहार आयुर्वेद, रुग्ण परिचर्या, रुग्ण परिचर्या एवं व्यवहार आयुर्वेद, व्यवहार आयुर्वेद। रफली लिख रहे हैं हम आपको समझने के लिए, ताकि सारी चीज़ें समझ में आ जाए, कंफ्यूज ना हो। तो ये हैं आपके छह विषय बिंदु। अब इनमें अगर हम पढ़ाने लगे आपको, तो अगर आप लगातार पाँच महीने की क्लास करते हो तब जा करके ये सारी जो चीज़ें हैं कंप्लीट होंगी और इससे जो प्रश्न बनेंगे उनके आप जवाब दे पाएंगे। अगर आपको कोई कहता है कि नहीं मेरे पास चले आइए, हम दो महीने में पूरा syllabus कंप्लीट करा देंगे, तो syllabus कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन आपके दिमाग में कुछ घुसने वाला नहीं है। इसलिए समय अभी भी आपके पास है, हाथ पे हाथ रख करके मत बैठिए और पूरा जो विस्तृत syllabus है उसकी पढ़ाई आप डिटेल में कीजिए, मॉक टेस्ट दीजिए और अपनी क्षमता का आकलन कीजिए कि नहीं आप कितना पानी में हो। एक हज़ार दो भर्ती की जो सीटें हैं उसमें आप फाइट कर रहे हो नहीं कर रहे हो। अब बात करते हैं कि यह जो syllabus जो हम आपको बता रहे हैं इसका डिटेल कहाँ से मिलेगा। तो जैसा कि हम, हमने आप सभी को बताया है कि जो भी हमारे सोशल पेज से जुड़े होंगे, सोशल मीडिया से जुड़े होंगे, उनको सारी जानकारी मिलती रहती है। तो आप भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे आपको हम इस syllabus का जो आपके बोर्ड का syllabus है उसकी जो है लिंक दे देंगे, आप वहाँ से डायरेक्टली आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। हमारे टेलीग्राम का भी लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली हमसे टेलीग्राम से ज्वाइन भी हो सकते हो और जुड़ करके जो भी इन्फॉर्मेशन है वहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको syllabus का जो भी पीडीएफ है, रेगुलर syllabus का जो पीडीएफ है, पूरे डिटेल में हम आपको यहाँ पे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। तो जब आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो मोर पे क्लिक करेंगे, जहाँ पे आपको डिटेल दिख रहा होगा वहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन खुलेगा, तो व्यू मोर करेंगे तो सारी चीज़ें आपको दिख जाएंगी। जो जो लिंक है आप टच करके वहाँ से चीज़ें जो हैं ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको रेगुलर syllabus से पढ़ाई करनी है और आपको क्लासेस थियोरेटिकल करनी है, डिटेल में पढ़ाई करनी है। कोई भी एमसीक्यू आपको रटने की ज़रूरत नहीं है।
हम बार बार इसलिए कह रहे हैं कि एमसीक्यू नहीं रटने की जरूरत है, क्योंकि जब हम सारी चीज़ों को डिटेल में पढ़ाएंगे तो उससे एग्जाम में जो भी एमसीक्यू बनेगा आप उसके आंसर दे सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि जो एमसीक्यू आप पढ़ रहे हो, जो आयोग है आपके एमसीक्यू जो आपने रटा हुआ है उसको वो टाइप करके रखा हुआ है कि नहीं आप आइए आपका स्वागत है, इसका आंसर दीजिए, ऐसा कुछ नहीं होगा। आपको परीक्षा में जो भी प्रश्न बने हुए मिलेंगे वो सभी नए होंगे, लेकिन आपके पाठ्यक्रम से होंगे। तो जो तरीका है हमारे पढ़ाने का, सारी जो, जो भी टेस्ट सीरीज आपको बना के दी जाती है, जो भी मॉक टेस्ट दिए जाते हैं, वो खुद हम लोग एनालिसिस करके बना करके देते हैं, ताकि आपको अपने उत्तर प्रदेश आयुर्वेद भेषजिक का जो विषय वस्तु है अच्छी तरह से समझ में आए। आशा करते हैं कि ये चीज़ें जान करके आपको समझ में आ गया होगा कि आपके syllabus से रिलेटेड चीज़ें क्या होने वाली हैं। और जो अभी भी इंतजार में है कि नहीं टाइम टेबल आएगा, syllabus आएगा तब हम पढ़ाई करेंगे, तो फिर आप अपने आयुर्वेद भेषजिक बनने का जो सपना लेकर के रखे हो, सरकारी नौकरी करने का जो सपना लेकर रखे हो, तो फिर रहने दीजिए, उस पर पानी डालिए। और सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि अभी भी आपके पास समय है, पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, नहीं तो फिर आपका नुकसान होगा। फिर आप ये मत कहिए कि नहीं भास्कर सर शुरू से ही भर्ती पे सारी चीज़ें बता रहे थे और उन्होंने ये चीज़ नहीं बताई कि नहीं आप रेगुलर syllabus से पढ़ाई कीजिए, अभी से पढ़ाई करना स्टार्ट कर दीजिए। तो हम नहीं चाहते हैं कि आपका नुकसान हो, ठीक है। तो डिटेल में क्लासेज आप अटेंड कीजिए। आपके एग्ज़ाम जो हैं, जो भी एग्ज़ाम होंगे वो अगस्त सितंबर तक जो भी है सारी चीज़ें क्लियर हो जानी है, तो आप तैयारी कीजिए ताकि लगभग जो syllabus आपका ब्रॉड syllabus है वो कंप्लीट हो जाए। नहीं तो दो महीने की पढ़ाई में आपका कुछ नहीं होने वाला है। और बार बार हम फिर से रिक्वेस्ट करते हैं, जो स्टूडेंट बार बार एमसीक्यू एमसीक्यू के पीछे पड़े रहते हैं, तो ऐसा नहीं है कि हम लोग एमसीक्यू नहीं दे सकते हैं। आपको चार पाँच हज़ार एमसीक्यू एक ही बार अगर हम दे देंगे तो आप उलझ जाओगे, पढ़ नहीं पाओगे। तो हम ये चाहते हैं कि आप कंफ्यूज ना हो, डिटेल क्लास आप कीजिए। डिटेल करेंगे तो आपको पता चलेगा परीक्षाओं में प्रश्न कैसे होते हैं, ठीक है। तो चलिए इस क्लास में हम फिर से जो दस, जो आपको दसवीं जो रसशास्त्र की जो एमसीक्यू भाग देना था, जिसमें क्वेश्चन आपको बताने थे, वो लेके आए हैं, वो बताते हैं। और हम बार बार कहते हैं कि हमारा जो प्रश्न होता है वो एनालिसिस के साथ होता है और सारी चीज़ें विषय वस्तु के साथ होती हैं। आप पढ़िए, याद कीजिए और परीक्षा उपयोगी है इसलिए लिख करके भी रखिए। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहले तो जो डिटेल चीज़ें थी हमने आपको बता दी। इसमें पहला प्रश्न हम लेते हैं। पहला प्रश्न जो है कह रहा है कि रस सिंदूर किस तापमान पर उड़ जाता है। यह प्रश्न जो है एक तरह से टिपिकल है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो रस सिंदूर किस तापमान पर उड़ जाता है? तो रस सिंदूर उड़ जाता है 360 डिग्री सेल्सियस पे। किस तापमान पे उड़ता है? 360 डिग्री सेल्सियस तापमान पे। यह याद करने वाला है, याद करना है आपको, क्या करना है, याद करना है, ताकि यह जो है ये जीएस में भी क्वेश्चन हो सकता है, जीके जीएस जो आप पढ़ रहे हो उसमें भी यह प्रश्न होता है, साइंस के हिसाब से है, विज्ञान के हिसाब से। तो रस सिंदूर किस तापमान पर उड़ जाता है? रस सिंदूर उड़ता है 360 डिग्री सेल्सियस पे। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न क्या रहा है, एचजीएस को गर्म करने पर निकलती है। एच जो है मरकरी का सल्फाइड है, तो जब सल्फाइड की बात हो रही है तो सल्फर डाइऑक्साइड जो है, सल्फर ऑक्साइड जो है निकलता है जब इसको गर्म करते हैं तो। तो पूछ रहा है एच को गर्म करने पर निकलती है, तो एच को गर्म करने पर क्या निकलता है? SO2 निकलता है। क्या निकलता है? SO2। आप इसको याद करेंगे। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है पारद के साथ गंधक का संयोग होता है। पारद के साथ गंधक का संयोग कहने का मतलब क्या है कि किस अनुपात में संयोग किया जाता है पारद और गंधक का। तो पारद और गंधक का जो संयोग होता है एक अनुपात छः में होता है, या हम इसको एक संबंधित छः भी बोल सकते हैं। तो पारद होता है एक भाग और गंधक होता है छह भाग, तो इस अनुपात में जो है पारद और गंधक का संयोग कराया जाता है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न देखिए, सारे प्रश्न जो हैं बहुत ज़्यादा बेहतरीन होते हैं, सब याद करने वाले होते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि षड्रस युक्त द्रव्य, षड्रस बोला जाएगा तो मतलब छह रसों से युक्त। क्या है षड्रस का मतलब? छह रस। छह रस मतलब जो स्वाद कहा गया, जिन्हें स्वादु कहा गया है, जिह्वा की अनुभूति कहा गया है जिन्हें, जिसमें मधुर, अम्ल, कटु, तिक्त, कसाय, लवण, ये छह रस होते हैं। तो कह रहा है कि षड्रस युक्त द्रव्य इनमें से कौन सा है जिनमें छह रस होते हैं, तो वह है पारद, वैक्रांत और वज्र। वज्र, वैक्रांत और पारद, इसमें धातु उपधातु सभी को मिला करके कहा जा रहा है कि इसमें जो है छह रस होते हैं। ये षड्रस रसयुक्त जो है द्रव्य माने गए हैं रसशास्त्र के अंतर्गत। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है किस पाक वाली परपटी, किस पाक वाली परपटी का प्रयोग चिकित्सार्थ निर्दिष्ट है। अब किस पाक वाली मतलब कि किस तरह से पकाई गई है जो परपटी, वह चिकित्सार्थ प्रयोग में ली जा सकती है, तो वह है मध्यम पाक। मध्यम पाक का मतलब क्या है, न तो ज़्यादा धीमी आंच पे और न ही ज़्यादा तीव्र आंच पे पकाया जाएगा, तो उसे हम बोलते हैं मध्यम पाक। आपको बता दें मृदु पाक मतलब मंद आंच पर या मंद पाक कह रहे हैं। खर पाक मतलब क्या है, तीव्र अग्नि पे, तीव्र अग्नि पे अगर पकाई जा रही है तो उसको हम खर पाक कहते हैं। और लास्ट कह रहा है मृदु एवं मध्यम पाक दोनों, तो ऐसा नहीं है, जो परपटी है उसे मध्यम पाक पर चिकित्सार्थ प्रयोग में लिया जाता है। परपटी जो है उसे हम पपड़ी की तरह भी समझ सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न बहुत बेहतरीन है, कह रहा है सीना बार है या चाइना बार भी कई लोग कहते हैं, तो सीना बार ही पढ़ते हैं। सीना बार क्या है, सीना बार जो है उसे हम क्या कहते हैं, एच जी एस। क्या कहते हैं, एच जी एस, रस सिंदूर भी कह सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है पारद के कितने संस्कार से देह लौ सिद्धि होती है? तो पारद के कितने संस्कार, मतलब कि कितने संस्कार पारद के किए जाते हैं? संस्कार में मतलब उसका मर्दन करना या उसका स्वेदन करना, ये सारे जो हैं संस्कार आते हैं। तो पारद के कितने संस्कार से देह लोह सिद्ध होती है? तो देह लोह सिद्ध होती है आठ संस्कारों से। कितने संस्कारों से? आठ संस्कारों से, याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है बोल परपटी, ये भी एक तरह से यूनिक है। बोल परपटी का रोगाधिकार है। बोल परपटी का रोगाधिकार क्या है? किस रोग में उसको काम में लिया जाता है? तो बोल परपटी जो है रक्त पित्त का जो है एक तरह से उपचार में काम में लिया जाता है। अगला प्रश्न, सभी प्रश्नों का एक नोट्स बनाइए और सभी को याद करने का प्रयास कीजिए ताकि सारी चीज़ें दिमाग में रहें। और डिटेल क्लासेस जो हैं आपको पता ही हैं किस हिसाब से आपको अटेंड करनी है। हमारे ऐप पे डिटेल क्लासेस चल रही हैं, उसको अटेंड कीजिए, तब देखिए सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और आपको बता दें कि अभी जो है हम बहुत ही सिंपली सब्जेक्ट को बता रहे हैं। आयुर्वेद परिचय के बाद स्वास्थ्य ही चल रहा है, अब खत्म होगा तो शरीर रचना क्रिया विज्ञान की बात की जाएगी। जैसे ही चीज़ें खत्म होती हैं तो फिर हम डायरेक्ट जो है द्रव्य गुण पे ही पहुँचेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, द्रव्य गुण पे ही पहुंचना है। द्रव्य गुण विज्ञान और द्रव्य परिचय जो है इतना ब्रॉड है, उसको इतने शानदार तरीके से पढ़ा जाएगा कि कुछ भी उसमें कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो देर नहीं हुई है, क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। पारद का विशिष्ट गुरुत्व होता है, तो पारद का जो विशिष्ट गुरुत्व होता है वह होता है तेरह दशमलव छः। तो इसका गुरुत्व होता है तेरह दशमलव छः, याद करने वाली बात है। ऐसा नहीं कि बस आप लिख लोगे हो जाएगा, जब तक याद नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं होने वाला है। अब कह रहा है समीर पन्नग रस कूपी में प्राप्त होगा। अब समीर पन्नग रस कह रहा है तो कूपी का मतलब जिसमें इसको एक तरह से शुद्ध किया जा रहा है, तैयार किया जा रहा है, तो कूपी में ये कहाँ पे प्राप्त होगा? तो यह प्राप्त होगा तलस्थ। कहाँ होगा? तलस्थ, मतलब कि कूपी में एकदम नीचे प्राप्त होगा, एकदम नीचे बैठ जाता है। इसलिए कह रहा है कि समीर पन्नग रस जो है तलस्थ, मतलब कि एकदम नीचे की ओर प्राप्त होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है निम्न में से पारद का औषधिक दोष, औपाधिक दोष कह रहा है, औपाधिक दोष है। तो औपाधिक दोष का मतलब जिससे यह अपने गुणों को खराब कर रहा है और शरीर में व्याधि भी ला सकता है, तो कौन सा दोष है? उसे हम कहते हैं कंचुक। कौन सा दोष कहते हैं? कंचुक। तो पारद का औपाधिक दोष जो है कंचुक होता है। आगे चलते हैं, आगे आप अगर देखें तो अगला प्रश्न कह रहा है क्या कह रहा है? अगला प्रश्न कह रहा है, एक मिनट, अगला प्रश्न कह रहा है कि पंचामृत, पंचामृत परपटी के घटक हैं। अब पंचामृत का मतलब जिसे पांच अमृत के तौर पर बताया गया है, प्रयोग करने के लिए रखा जाता है। तो पंचामृत मतलब आप देखें तो बस अगर परपटी से हट जाए तो पंचामृत जो है दूसरी चीज़ हो जाएगी, लेकिन पंचामृत जब परपटी कह रहा है तो इसमें पांच चीज़ें मिली हुई हैं। कौन कौन सी? गंधक, पारद, वज्र, वज्राभ्रक, वज्राभ्रक मतलब कि जो अभ्रक का एक विशिष्ट प्रजाति होता है, ताम्र और कांतलौह। तो आप देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच चीज़ें उसमें समाहित है, मिली हुई हैं। तो पंचामृत परपटी के घटक ये सारी चीज़ें, तो पहला वाला ऑप्शन जो है ये वाला सही रहेगा। आगे देखते हैं, आगे वाला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है स्वर्ण बंग शीशी में लगता है। अगर स्वर्ण बंग को हम शीशी में रखेंगे तो वो कहाँ पे जाकर के लग जाता है? तो वह लग जाता है तल में। स्वर्ण बंग जा कर के बैठ जाता है तल में, शीशी के तल में बैठ जाता है। अगला प्रश्न डिफ़िकल्ट प्रश्न है, इसलिए आपको होमवर्क के लिए नहीं, नहीं दिया जाएगा, ये नहीं कि होमवर्क आप बताइए, क्योंकि आप भी क्या करते हो कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हमें पता चला कि वो गूगल करते हैं, तो गूगल करेंगे तो आपका पढ़ाई हो चुका तब, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग आंसर आपको मिल जाएंगे। पारद का खनिज है, पारद का खनिज जो है वह शीनेबार है, शीनेबार। पारद का खनिज कौन सा है? शीनेबार है, जिसको हम शॉर्ट में एच जी एस भी कहते हैं, रासायनिक इसको हम एच जी एस भी कहते हैं, शीनेबार। ठीक है, अभी आपको पीछे बताया गया था। अगला प्रश्न देखिए, अंतिम है, इसको देखते हैं। अंतिम प्रश्न कह रहा है हेमगर्भ पोटली, क्या कह रहा है? हेमगर्भ पोटली का रोगाधिकार है। हेमगर्भ पोटली जो है यह एक रस योग है, तो इसका रोगाधिकार क्या है, किस रोग में काम में लिया जाता है? तो यह काम में आता है हृदय रोग में। जब रोगाधिकार बोले तो आप दिमाग में रखिएगा कि नहीं ये रोग किस रोग में काम में लिया जाता है। ठीक है, तो ये जो है दसवीं रसशास्त्र की जो एमसीक्यू भाग था वो आपको यहाँ पे दे करके ख़त्म कर दिया गया है। रसशास्त्र में कुछ क्वेश्चन हमने आपको अलग-अलग एमसीक्यू भागों में बताया था, होमवर्क के लिए दिया गया था, तो उसको हम समझा देंगे एक वीडियो में। और सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि इसमें जो पाठ्यक्रम से रिलेटेड जो चीज़ें बताई गई हैं पूरी तरह से एनालिसिस के आधार पे बताया गया, और आपके जो बोर्ड का जो syllabus है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये भी हमने बताया है। तो आप फटाक से जा करके वहाँ से अपना जो ऑफिशियल syllabus है जो बोर्ड का है उसको आप डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई स्टार्ट कीजिए। और सबसे ज़रूरी चीज़ है कि भर्ती है तो बहुत सारे ऐसे संस्थान एक्टिव हो गए हैं, सक्रिय हो गए हैं, जो आपको दिशा भ्रम करा सकते हैं, मार्गदर्शन नहीं दे करके वो मार्ग में आपको फंसा सकते हैं, तो उन पे ध्यान न दें। आपको जो डिटेल में जो चीज़ें बताई जाती हैं वही आपके परीक्षा उपयोगी हैं। आपको एमसीक्यू बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप डिटेल में पढ़ेंगे और तब जा कर के एमसीक्यू उस आधार पर दिया जाएगा, तब वो परीक्षा उपयोगी होगा। ऐसा नहीं, अभी हाल ही में किसी स्टूडेंट ने दिव्यदर्शिका से बहुत सारे प्रश्न भेज दिए थे, तो हम बार बार कह रहे हैं उनका स्तर कुछ और है, उन स्टेट में जो पाठ्यक्रम है कुछ और है, आप अगर उससे पढ़ेंगे तो नुकसान होगा। हम ये नहीं कहते हैं कि आप एमसीक्यू उससे पढ़िए, हम बार बार कहते हैं थियरी पढ़िए, समझिए, नहीं समझ में आता है तो पूछिए, और जब पूछेंगे तब जा करके आपके जो कन्फ्यूज़न है ख़त्म होंगे। ठीक है, तो ये ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जो चीज़ें नहीं समझ में आए उसको जानने के लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।